नमस्कार दोस्तों, मैं hitesh gupta स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल Marketing Fundas पे। दोस्तों, इस डिस्प्ले एड की जो हमारी सीरीज चल रही है, गूगल की जो एड सीरीज चल रही है, उसमें ये जो वीडियो है ये बहुत ज़्यादा प्रोफेशनली यूज़ होता है। अगर आपको प्रोफेशनल नेटवर्क को टच करना है तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, जीमेल एड्स, तो डिस्प्ले एडवर्टीजमेंट में जीमेल एड्स आप कैसे बना सकते हो, कैसे जीमेल के थ्रू आप प्रोफेशनल्स को टच कर सकते हो, जीमेल पे अपनी एडवर्टीजमेंट चला सकते हो, वो भी बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल कॉस्ट में। ये हमने प्रैक्टिकली करके दिखाया है, ऐसी टिप्स ट्रिक्स बताई हैं जिनको अगर आप यूज़ करोगे तो चीज़ों को आप ऑप्टिमाइज कर पाओगे। तो दोस्तों, जीमेल एड्स डिस्प्ले एड्स में बनाना आप प्रैक्टिकली सीखे इस वीडियो के थ्रू। और हमारे चैनल पे आपको Google, Facebook, LinkedIn, YouTube, Twitter और बहुत सारे Digital Marketing प्लेटफॉर्म्स के कब लगभग 400 से ऊपर वीडियोस अभी हैं लेटेस्ट, और ये सब लेटेस्ट कंटेंट है दोस्तों। उसके अलावा हमारे चैनल पे आपको from beginner to advance level की सीरीज भी मिलेंगी जिनसे आप complete 360 degree digital marketing सीख सकते हो। तो दोस्तों, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लो, अपने दोस्तों को भी बताओ ताकि वो भी इससे बेनिफिट उठा सके। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और सीखते हैं।
Digital marketing, website designing services के लिए कॉल करें या विजिट करें Marketing Fundas डॉट कॉम पर।
तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जीमेल एड्स कैसे चला सकते हो। दोस्तों, जीमेल के थ्रू आप प्रोफेशनल लोगों को भी टच कर सकते हो और ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बहुत बड़ा मीडियम है। तो बहुत इजीली स्टेप बाय स्टेप सारा प्रैक्टिकल लेवल पे सिखाऊंगा आपको, तो देखिएगा पूरा अच्छे से। तो दोस्तों, ऐड बनाने के लिए जीमेल पे हम न्यू कैंपेन में जाएंगे। तो जैसे हम न्यू कैंपेन में गए बनाने के लिए, तो यहाँ पर हम अपना गोल डिसाइड करेंगे, सेल्स है, लीड्स है, ट्रैफिक है, क्या है। तो मान लीजिए हमें वेबसाइट पे ट्रैफिक लेकर आना है, तो हम अपना गोल जान लेते हैं कि वेबसाइट ट्रैफिक है, ठीक है। तो हमने सेलेक्ट कर लिया website traffic as an objective और गोल। अब हम डिस्प्ले एड्स में जाएंगे दोस्तों, डिस्प्ले एड्स में। तो डिस्प्ले एड्स में जाने के बाद यहाँ पर तीन ऑप्शन आ गए, स्टैंडर्ड, स्मार्ट एंड जीमेल। तो जीमेल कैंपेन पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर कैंपेन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अपना यूआरएल जो भी आपको जहाँ पर लैंड करवाना है, वेबसाइट का, लैंडिंग पेज का या कहीं और का, ठीक है, तो वहां पर आप कर सकते हो। और यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर जैसे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों अब हम आ गए यहाँ पर जीमेल के कैंपेन में, ठीक है। अब सेटिंग्स सारी की सारी आ गई, अब यहाँ बनाएंगे। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो website traffic Gmail display campaign, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम कैंपेन बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर लोकेशन चूज करेंगे, आपको ऑल कंट्रीज में चलाना है तो यहाँ सेलेक्ट कर लो, इंडिया में चलाना है तो इंडिया में कर लो, कंप्लीट इंडिया में। अगर आपको स्पेसिफिक सिटी स्टेट्स में चलाना है तो यहाँ पर जाइए।
यहाँ पर जाने के बाद एडवांस सर्च में जाइए। यहाँ पर दो ऑप्शन होते हैं दोस्तों एड्स के, एक लोकेशन वाइज, एक एक रेडियस वाइज। तो दोनों बता रहा हूँ बट यूज एक ही करना है अपने बिजनेस पर्पस के हिसाब से। तो लोकेशन में तो क्या है दोस्तों, सीधा डायरेक्ट हम डाल देते हैं, लाइक दिल्ली हमने डाला और यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। अब दिल्ली हमने डाला लोकेशन में, तो यहाँ पर देखिए पूरा का पूरा दिल्ली सिटी आ गया। अब यहाँ पर हम लाइक स्टेट डाल देते हैं पंजाब, ठीक है। तो पंजाब हमने डाला तो यहाँ पर देखिए पंजाब सेलेक्ट कर लिया। तो लोकेशन में तो डायरेक्ट हम वो सिटी या स्टेट यहाँ पर हम कर सकते हैं सेलेक्ट। और रेडियस दोस्तों जनरली वहाँ यूज होता है, जैसे आपका अगर कोई स्पेसिफिक इंस्टीट्यूट है, किसी स्टोर है, शोरूम है, आपको उसी के एरिया के आसपास में ही ऐड दिखाना है, तब रेडियस सेलेक्ट कर लो। मान लीजिए मेरा प्रीत विहार दिल्ली में एक इंस्टीट्यूट है Digital Marketing ट्रेनिंग का, मैंने प्रीत विहार सेलेक्ट कर लिया। प्रीत विहार में यहाँ पर मैं जाऊँगा और यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लूँगा किलोमीटर के, मतलब मेरे को कितने किलोमीटर, मेरे को 10 किलोमीटर के रेडियस में प्रीत विहार जहाँ मेरा इंस्टीट्यूट है उसके 10 किलोमीटर के आसपास के लोगों को मेरा ऐड दिखना चाहिए, तो मैंने रेडियस से कर लिया। तो इस तरीके से जहाँ जहाँ आपके सेंटर्स या स्टोर्स हैं आप वैसे कर सकते हो। तो दोस्तों इस चीज़ का आप ध्यान रख लीजिए कि आप अपने बिजनेस पर्पस के हिसाब से, बिजनेस के हिसाब से लोकेशन चूज कीजिएगा और कोई भी एक तरीके से करना है, या तो लोकेशन से, रेडियस से। Thank you दोस्तों। तो अब आगे हम बढ़ते हैं, सेव करते हैं इसको। सेव करने के बाद यहाँ पर हम आएंगे लोकेशन ऑप्शन पे। अब यहाँ पर हम आ गए लोकेशन ऑप्शन। तो यहाँ पर हमसे पूछ रहा है कि आपको उन लोगों में, उन लोगों को ऐड दिखाना है जो इस एरिया में रहते हैं या फिर उस एरिया में इंटरेस्ट शो कर रहे हैं। तो पहला वाला भी अच्छा ऑप्शन है, रिकमेंडेड है। अगर आप चाहते हो कि नहीं स्पेसिफिकली उसी एरिया के लोगों को ही टारगेट करो जो परमानेंटली वहाँ हैं, तो आप इस सेकंड ऑप्शन भी चुन सकते हो। तो अभी पहले ऑप्शन के संग आगे बढ़ते हैं, इसको क्लोज करते हैं। लैंग्वेजेस में दोस्तों आएंगे। अब लैंग्वेज में क्या होता है, लाइक हिंदी, इंग्लिश जो भी है आपको लैंग्वेज चूज करनी है, आप यहाँ से चूज कर सकते हो। तो ये आपने लैंग्वेज चूज कर ली लाइक हिंदी। तो लैंग्वेज दोस्तों तब चूज होती है जब आपको, मान लीजिए आपने हिंदी लैंग्वेज चूज कर ली, तो एक कैंपेन में एक ही लैंग्वेज चूज कीजिएगा, या तो इंग्लिश या हिंदी। तो अगर आपने हिंदी लैंग्वेज चूज करी है तो आपको ऐड में जो कंटेंट है, जो आपके ऐड में जो कीवर्ड है या बैनर वगैरह जो आप डिजाइन कर रहे हो उसमें हिंदी कंटेंट रखिएगा। Because होता है क्या, इंडिया के अंदर गूगल हिंदी वर्जन में यूज़ करने वाले हज़ारों लाखों लोग हैं जो हिंदी वर्जन गूगल का यूज़ करते हैं, टाइप भी हिंदी में करते हैं। तो इसलिए उन लोगों को क्या कहते हैं, गूगल पे हिंदी में जो बने हुए एड्स होते हैं वो ज़्यादा दिखाए जाते हैं। तो इसलिए अगर आपको हिंदी इंग्लिश दोनों ऑडियंस को टारगेट करना है तो दो अलग ऐड बना लो, एक में हिंदी सेलेक्ट करके हिंदी एड्स बना लो, एक में इंग्लिश सेलेक्ट करके इंग्लिश पे एड्स बना लो। तो अभी हम इंग्लिश में कंटिन्यू करते हैं और इसको बंद करते हैं, हिंदी वाले को हटा देते हैं क्योंकि हम ये इंग्लिश में बनाएंगे, इसलिए मैंने इंग्लिश लैंग्वेज टारगेट करी है। अब बिडिंग स्ट्रेटजी पे आते हैं दोस्तों। बिडिंग स्ट्रेटजी अलग अलग कैंपेन, अलग अलग कैंपेन टाइप, गोल के हिसाब से अलग अलग होती हैं, आपके ऑब्जेक्टिव वगैरह के हिसाब से।
तो बिडिंग स्ट्रेटजीज तो बहुत सारे तरीके की होती हैं, तो दो तीन ही आ रही हैं, ठीक है, दस बारह तरीके की होती हैं। तो वो बिडिंग स्ट्रेटजीज जो है वो क्या, कौन कौन सी हैं, उनका पर्पस क्या क्या है। तो अगर सही बिडिंग स्ट्रेटजी पता होगी और उसका पर्पस पता होगा तो आप सही कैंपेन में उसको यूज कर पाओगे और आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि सही बिडिंग स्ट्रेटजी अगर नहीं लगाओगे तो आप अच्छा कैंपेन कभी बना ही नहीं सकते। तो बिडिंग स्ट्रेटजी को एक्सप्लेन करने के लिए हमारा एक ट्यूटोरियल है इस सीरीज के अंदर, जहां पर हमने पूरी बिडिंग स्ट्रेटजीज बताई है कि इसका क्या पर्पस है, वो जरूर देखिएगा अगर आपने आपको बिडिंग सारी बिडिंग स्ट्रेटजीज के बारे में नहीं पता तो। तो दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो बिडिंग स्ट्रेटजीज में अभी हमें जीमेल पे है तो हम मैनुअल सीपीसी, मैक्सिमाइज कन्वर्जन्स, या फिर यहाँ पर हम अभी मैनुअल सीपीसी ही कर लेते हैं, मतलब कॉस्ट पर क्लिक। कोई हमारा जीमेल पे ऐड तो देख रहा है बट ऐड उसको दिखा, बट वो जब ऐड पे क्लिक करेगा तभी हमारा चार्ज कटे। तो ये हम स्ट्रेटजी, बिडिंग स्ट्रेटजी यहाँ पर हम अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। Enhanced help increase conversion enhance CPC, ये अभी करने की जरूरत नहीं है अगर आप बिगनर हो तो। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर डेली का बजट लगा दीजिए सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, जो भी आपका पर डे का बजट है according to your area, targeted area, audience और जितनी देर आपको चलाना है उसके हिसाब से बजट आप डाल लीजिए। शुरुआत में कम रखिएगा, जैसे आपको एक्सपीरियंस होता रहे, चीज़ें आपको क्लियर होती रहे, आप बड़ा घटा सकते हो, ठीक है, कभी भी। एडिशनल सेटिंग्स में दोस्तों क्या होता है, वैसे तो हर एक सेटिंग के ऊपर, ऊपर से नीचे तक जितने भी हैं सबके ऊपर हमने इस सीरीज के अंदर अलग अलग ट्यूटोरियल बनाए हैं ताकि आप हर एक चीज़ के बेसिक्स और लॉजिक्स को समझ पाओ, ठीक है। तो आपको हमेशा कोई भी ऐड बनाने में आसानी रहेगी। तो दोस्तों एड रोटेशन में क्या है, एक एक करके आपको ब्रीफ कर देता हूँ। एड रोटेशन में क्या है कि गूगल ये कहता है कि optimise prefer best performing ad. अब हम मल्टीपल एड डिजाइन करते हैं, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, कुछ ऐड लोगों को, ऑडियंस को ज़्यादा पसंद आते हैं, उनको देखते हैं और क्लिक करते हैं, मगर कुछ एड्स नहीं अच्छा परफॉर्म कर रहे होते, तो गूगल क्या करता है, जो बेस्ट परफॉर्मिंग एड्स हैं उनको ज़्यादा बार दिखाएगा, ऑप्टिमाइज करेगा, ताकि आपको बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिले, आपके कैंपेन बूस्ट हो और आपको कम कॉस्ट में ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आएँ। मगर अगर आप इसको चूज़ करते हो कि नहीं मेरे को बेस्ट परफॉर्मिंग एड में नहीं, मेरे को रैंडमली हर एड को बराबर दिखाना है, तो आप ये वाला चूज़ कर सकते हो। तो ये वाला जो आपका है ये वैसे रिकमेंडेड है, पहला वाला मैं भी आपको ये रिकमेंड करूँगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों इसमें अब हम आते हैं एड शेड्यूल के ऊपर। अब जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर एड शेड्यूल का मतलब है कि मान लीजिए कुछ ऐसे दिन हैं या टाइम है जिसमें आप नहीं चाहते कि मेरे एड्स दिखें, तो यहाँ से आप एक एक करके वो डेज चुन सकते हो और उस पर किस टाइम से किस टाइम तक ऐड चलाना है यहाँ से ऐड कर सकते हो। हर डे को स्पेसिफिकली आप एक एक करके ऐड यहाँ पर करते रहो। मगर शुरुआत में अगर आप पहली बार कैंपेन चला रहे हो तो आपको कैसे पता लगेगा कि कौन से दिन ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आता है, कौन से दिन कम आता है। तो आप पहले दस पंद्रह दिन ऐड चला लो, उस ऐड में आपको पता लग जाएगा कौन से डेज और कौन से टाइम पे आपको रिस्पॉन्स है। फिर आप उसके बाद ऐड का शेड्यूल कर लीजिएगा, ठीक है। और वैसे अच्छा रहता है ऐड शेड्यूल करना, अननेसेसरी डे टाइम पे हमारा पैसा स्पेंड नहीं होता, ठीक है दोस्तों। तो अब हम आगे बढ़ते हैं इसमें।
अब यहाँ पर हम आते हैं स्टार्ट एंड एंड डेट्स पे। तो स्टार्ट और एंड डेट जो है, मान लीजिए अभी मैं ऐड बना रहा हूँ और हमारा ऐड अप्रूव्ड हो जाता है दो तीन घंटे के बाद, वो तो रन होना शुरू हो जाएगा, पैसे कटने शुरू हो जाएंगे। मगर मैं चाहता हूँ आज सोलह अप्रैल है, सोलह को नहीं, ये बीस अप्रैल को स्टार्ट हो और पच्चीस को ये बंद हो जाए। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट डेट लगा दूंगा और यहाँ पर एंड डेट सेलेक्ट कर दूंगा, तो उसी डेट को स्टार्ट होगा, उसी डेट को एंड होगा। अगर आपको ऐसा नहीं करना, मैन्युअली मैनेज करना है, तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, इसको बंद कर दीजिए। ठीक है, डिवाइसेस का मतलब है दोस्तों कि मान लीजिए मैं अपना जो ऐड है चाहता हूँ कि डेस्कटॉप, लैपटॉप, टैबलेट तीनों पे दिखे, तो इस पर क्लिक रहने दीजिए। अगर आपका ऐसा कोई प्रोडक्ट सर्विस है या आप सिर्फ मोबाइल यूजर्स को या सिर्फ कंप्यूटर यूजर्स को टारगेट करना चाहते हो, तो जिसको नहीं करना चाहते उसको ऐसे क्लिक करके हटा सकते हो। तीनों को करना है तो यहाँ पर जाके शो ऑन ऑल डिवाइसेस कर दीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आते हैं कैंपेन यूआरएल ऑप्शन पे। कैंपेन यूआरएल ऑप्शन क्या होता है, इसमें अगर आपको स्पेसिफिकली और डिटेल में ट्रैकिंग करनी है, कहाँ से ऑडियंस आ रहा है, किस डिवाइस से, किस कीवर्ड से, तो आप कर सकते हो। इसके बारे में और जानने के लिए आप कैंपेन यूआरएल ऑप्शन का हमारा वीडियो देख लीजिएगा। इधर अभी इसको कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो अब आगे बढ़ते हैं। डायनेमिक एड्स में अभी यहाँ कुछ नहीं बताना है, इसको एज it is रहने दीजिएगा। कन्वर्जन वाले में कुछ नहीं बताना है। अब क्रिएट your ad group में हम जो भी प्रोडक्ट सर्विसेज से रिलेटेड ऐड बनाएंगे तो ऐड ग्रुप बनाने, एक नाम इसको दे दीजिए ऐड ग्रुप का, कि लाइक मैं Digital Marketing सर्विसेज से रिलेटेड बना रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर Digital Marketing एड ग्रुप मैं यहाँ लिख देता हूँ। इससे क्या होगा, मुझे याद रहेगा कि ये जो एड ग्रुप या पूरे जो इसके अंदर मैंने ऐड बनाया वो Digital Marketing सर्विसेज से रिलेटेड है। एक बात का ध्यान रखिएगा, जो भी आप एड ग्रुप बनाओगे तो उस एड ग्रुप के अंदर जो आपकी कैटेगरी सर्विस है उसी से रिलेटेड ही एड में कीवर्ड, कंटेंट, डिस्क्रिप्शन जो बैनर्स होने चाहिए ताकि वो रेलिवेंट हो और अच्छे से रिस्पॉन्स करे। ठीक है, तो अब रेलिवेंट मतलब उसी से रिलेटेड, इन सर्विस से रिलेटेड ही आपको पूरा ऐड होना चाहिए इस, इस सर्विस से रिलेटेड। अब दोस्तों है क्या, यहाँ पर थोड़ा सा जीमेल के एड्स में चेंज होता है as compare to other display ads में, टारगेटिंग के अंदर चेंज होता है। अब यहाँ पर दो ऑप्शंस आ रहे हैं, एक आ रहा है कीवर्ड्स के हिसाब से आप अपनी ऑडियंस टारगेट कर सकते हो, या ऑडियंसेस के हिसाब से आप अपनी अपनी जो ऑडियंस है टारगेट कर सकते हो। तो की अब जनरली प्लेसमेंट के हिसाब से भी होता है, जनरली जो होता है आपका टॉपिक के हिसाब से भी होता है, बट इसमें नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जीमेल एड्स हैं, तो जीमेल के ही स्पेसिफिक प्लेटफॉर्म पे चलते हैं, सिर्फ जीमेल पे। तो कीवर्ड्स के थ्रू टारगेट करना है तो अब क्या है कि लाइक Digital Marketing से रिलेटेड मेरी सर्विसेज है, तो मैं यहाँ पर लाइक कीवर्ड्स डाल दूंगा, digital marketing service, digital marketing agency, digital marketing company, SEO, SMO, इस तरीके से बहुत सारे कीवर्ड यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा। बट कीवर्ड की जो रिसर्च है वो अच्छे से कीजिएगा, क्यों? क्योंकि आपको लग सकता है कि ये वाला कीवर्ड लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं, सर्च होता है, बट हो सकता है गूगल आपको और अच्छे आइडियाज़ दे, उसके साथ साथ और भी कीवर्ड्स बताए कि जिन पे आपको अपना ऑडियंस मिले और वो लोग उस तरह के कीवर्ड सर्च करते हो आपकी सर्विसेज लेने के लिए। तो कीवर्ड की लिस्ट अच्छे से बनाइएगा, लंबी चौड़ी कीवर्ड की लिस्ट बनाइएगा, तभी यहाँ पर आपके इंप्रेशंस और डाटा अवेलेबल होगा जो कि आप जिसको टारगेट कर सको। अगर बहुत कम कीवर्ड होंगे, अच्छा वॉल्यूम नहीं होगा तो एड ही परफॉर्म नहीं करेगा। तो बहुत सारे कीवर्ड्स यहाँ पर आप रेलिवेंट कीवर्ड्स होने चाहिए, उनको यहाँ पर आप पेस्ट कर दो और डन कर देना, ठीक है। तो ये कीवर्ड के हिसाब से टारगेट हो जाएगा। अगर कीवर्ड के हिसाब से टारगेट करोगे तो फिर आप ऑडियंस के हिसाब से नहीं करोगे। दो में एक ऐड में एक ही तरीके से करना है, या तो कीवर्ड या ऑडियंस। मैं अभी कीवर्ड का आपको समझा दिया है, ऑडियंस का करके बता रहा हूँ। अब ऑडियंस में क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर ब्राउज में जाइए, यहाँ पर या तो डिटेल्ड डेमोग्राफिक्स में हम देख सकते हैं पेरेंटल स्टेटस, मैरिटल स्टेटस, इस हिसाब से हमें टारगेट करना है, या हम इन मार्केट एफिनिटी ऑडियंस के हिसाब से। अब एफिनिटी ऑडियंस क्या होती है, कस्टमर एफिनिटी क्या है कि जो लोग लाइक इन सेक्टर्स में या इन कैटेगरीज में कई सालों से गूगल देख रहा है कि ये लोग, जैसे मैं हूँ, मान लीजिए मैं hitesh gupta, ठीक है, मैं फूड और डाइनिंग से रिलेटेड जब भी ऐड देखता हूँ या इससे रिलेटेड खाने पीने से रिलेटेड कुछ सर्च करता रहता हूँ, तो मैं एफिनिटी ऑडियंस में आऊँगा, क्योंकि ये मेरी हैबिट है, मेरी हॉबी है कि मेरे को फूड और डाइनिंग से रिलेटेड चीज़ें सर्च करना भी पसंद है और मेरे को देखना भी उनके एड्स वगैरह पसंद है, क्लिक करके उन पे जाना, परचेज वगैरह करना पसंद है। तो ये दो चार साल से गूगल ट्रैक कर रहा है मेरी हैबिट को, तो इसलिए ये एक लॉन्ग टर्म के अंदर हैबिट बनती है। इसके ऊपर भी अलग से हमने ट्यूटोरियल्स बना रखे हैं कि ऑडियंस में एफिनिटी क्या है, इन मार्केट क्या है, वो भी आप पढ़ के अच्छे से समझ सकते हो। तो अब क्योंकि मेरे को Digital Marketing से रिलेटेड ऑडियंस चूज करनी है तो मैं मीडिया एंड एंटरटेनमेंट में चला जाता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पर टेक्नोलॉजी में चला जाता हूँ, ठीक है। तो इससे रिलेटेड मेरे को लगता है कि लोग मेरे मैं बैंकिंग फाइनेंस से चला जाता हूँ कि लोग बिजनेस और मीडिया एंटरटेनमेंट और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड मेरे बिजनेस में ज़्यादा उनका इंटरेस्ट होगा। तो मैंने जैसे ही सेलेक्ट करा, देखिए यहाँ पर 4.2 मिलियन इंप्रेशंस आ गए, ठीक है, जो मैंने ऑडियंस सेलेक्ट करी। इसके साथ साथ मैं अगर इन मार्केट ऑडियंस क्या होती है, इन मार्केट ऑडियंस दोस्तों वो होती है जो हाल, जो ये नहीं कि 2 3 4 साल से उनकी हॉबी या इंटरेस्ट है, मगर वो पिछले कुछ महीनों से उस पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड, जैसे वो सर्च कर रहे हैं, एक्टिव हैं या सर्च कर रहे हैं, उनका इंटरेस्ट है या उस चीज़ के लिए ढूंढ रहे हैं या इंक्वायरीज कर रहे हैं, तो वो लोग जो अभी एक्टिव ऑडियंस है उस पर्टिकुलर कैटेगरीज में, वो इन मार्केट ऑडियंस में आते हैं। तो ये बड़े हॉट टारगेटेड मतलब क्लाइंट्स हो सकते हैं आपके। तो इसमें से भी आप, आपको लगता है लाइक बिजनेस इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स वालों को आपको करना है, बिजनेस सर्विसेज वालों को करना है, कंप्यूटर्स वगैरह को करना है, ठीक है, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को करना है, ठीक है, तो इस तरीके से हमें जो लगे हम उसको चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना इन मार्केट ऑडियंस भी चूज कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये हमने किया, अब इसको हम डन कर देते हैं। डन करने के बाद यहाँ पर हम आएंगे डेमोग्राफिक्स में। अब जो डेमोग्राफिक्स है दोस्तों, ये जो आप डेमोग्राफिक्स देख रहे हो, इसमें अब जो मेरा प्रोडक्ट सर्विस है या आपका जो प्रोडक्ट सर्विस है, आप उस हिसाब से देख लो कि आपको किस एज ग्रुप के लोगों को ऐड दिखाना है और किस जेंडर को ऐड दिखाना है। तो मैं तो 25 से 44 इयर्स तक के लोगों को दिखाना चाहता हूँ, तो मैं बाकी का जो एज ग्रुप है इसको यहाँ से हटा देता हूँ। मैं सिर्फ 25 टू 44 तक के एज ग्रुप को ही इंटरेस्टेड हूँ ऐड दिखाने में। मैन वुमेन दोनों को दिखाना है। अगर बाई चांस आपका प्रोडक्ट सिर्फ मैन के लिए है तो फीमेल हटा दो, सिर्फ फीमेल के लिए तो मैन हटा दो, दोनों को दिखाना है तो टिक रहने दो। अभी हम डन कर देंगे, ठीक है। अब जैसे जैसे मैं टारगेटिंग कर रहा हूँ, देखो यहाँ पर इंप्रेशन कम हो गए क्योंकि मैंने एज ग्रुप हटा दिया बहुत सारा, ठीक है। तो अब ऑटोमेटेड टारगेटिंग कन्वर्जन, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, जो है उसको एज it is रहने दीजिएगा। ये हमारी जो हमने अभी टारगेटिंग करी है उसके हिसाब से टारगेट करेगा ऑडियंस को, ठीक है। यहाँ पर एड ग्रुप बिड में कॉस्ट पर क्लिक क्या देना चाहता हूँ, मान लीजिए मैं पाँच रुपये पर क्लिक देना चाहता हूँ कि कोई मेरे क्लिक पे ऐड करके जाए तो मैं पाँच रुपये तक दे सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर दिखाएगा जी इतने हमारे बजट में इतने क्लिक आ सकते हैं, इतने एवरेज सीपीसी रहेगी। ये सब चीज़ें आपको एक आइडिया देता है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होता ये। आप जब एड्स चलाओगे और कई सारे एड्स चलाओगे आपको खुद ही एक्सपीरियंस हो जाएगा अपनी इंडस्ट्री और अपने प्रोडक्ट सर्विस में क्या कॉस्टिंग आपको आती है, ठीक है। ये हो गया। अब हम आते हैं मेन स्टेज पे जो कि है एड क्रिएट करना, जो लोग देखेंगे हमारा एड। तो जीमेल एड पे हम क्लिक करेंगे। तो जीमेल एड में क्या होता है दोस्तों, एक चीज़ आपको बता दूं कि जीमेल एड्स में बहुत सारे साइजेस होते हैं। मैंने एक ये लिंक है, आप गूगल पे नॉर्मली जब टाइप करोगे जीमेल एड इमेज साइज, इस तरीके से आप गूगल में नॉर्मल टाइप करना जीमेल एड इमेज साइज, तो यहाँ पर आपको जीमेल के एड्स के साइजेस पता लग जाएंगे। क्योंकि आप डिस्प्ले एड जब भी बनाओगे तो यहाँ पर देखो अदर, आपको अदर जीमेल के साइजेस एड्स के पता लग जाएंगे, ठीक है। ये वाले साइजेस भी होते हैं, बट जो रिस्पॉन्सिव रिस्पॉन्सिव जो सबसे ज़्यादा चलते हैं वो आपके ट्वेल्व हंड्रेड बाई ट्वेल्व हंड्रेड या वैसे generally one thousand by one thousand होता है, स्क्वायर साइज होता है, ठीक है, ये जनरली चलता है, ठीक है। और लैंडस्केप के अंदर ये वाला साइज चलता है, ठीक है, ये ये वाला साइज चलता है twelve hundred into six twenty eight, ठीक है। तो इस तरीके से एक लैंडस्केप में और एक स्क्वायर के अंदर साइज होते हैं जो ज़्यादातर चलते हैं, रिस्पॉन्सिव होते हैं, ठीक है। तो वो हो गए, और बाकी के कुछ अदर साइजेस हैं यहाँ से। तो आप ये साइजेस को ध्यान में रखिएगा और आप अपने डिज़ाइनर से ऐड डिज़ाइन कराइएगा, because add अच्छा डिज़ाइन होना ज़रूरी है। अच्छा हेडलाइंस कंटेंट यूज़ कीजिएगा, तभी तो लोगों को अगर अट्रैक्ट करेगा आपका ऐड, तभी तो क्लिक करेगा, वरना क्यों आएगा। अब ऐड बनता कैसे हो मैं बताता हूँ। यहाँ पर आप बिजनेस नेम दे दीजिए, जो भी आपके प्रोडक्ट सर्विस या कंपनी का नेम है जो आप देना चाहते हो। लाइक मैं यहाँ पर मीडिया भाई एलएलपी दे देता हूँ क्योंकि ये मेरी कंपनी है, Digital Marketing एजेंसी है। अब मैं यहाँ पर हेडलाइन में कुछ कीवर्ड दे देता हूँ, लाइक digital marketing agency. Description में दे देता हूँ like best digital marketing packages, best digital marketing packages and discounts up to 50%। ठीक है, तो इस तरीके से अट्रैक्टिव डिस्क्रिप्शन बनाना, अच्छी सी हेडलाइन बनाना, ठीक है, और यहाँ पर एक लिमिटेड ही होता है because ये जीमेल है। ठीक है, वैसे जनरली हम डिस्प्ले में जब रिस्पॉन्सिव एड्स बनाते हैं तो पांच हेडिंग्स, पांच डिस्क्रिप्शन डालना मैंडेटरी है, ज़रूरी भी है क्योंकि उससे हमारा ऐड अच्छा चलता है। बट इसमें ये हमारे पास एक अच्छी सी हेडलाइन डाली, एक अच्छी सी बढ़िया सी डिस्क्रिप्शन बनाई है कि सामने वाला अट्रैक्ट हो। तो इस तरीके से देखो ऐड बनना हमारा शुरू हो चुका है, जैसे कि आप देख रहे हो। यहाँ पर हमारा यूआरएल आ रहा है because starting में हमने अपना, अपना यूआरएल डाल दिया था। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब हम अपनी इमेजेस ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर गया और इमेजेस के मैंने साइजेस बता दिए हैं। मैं अभी रिसेंटली यूज्ड में चला जाता हूँ, वरना आप अपलोड में चले जाना और जहाँ पर भी आपने बैनर बनवा के रखे हैं उस फोल्डर में से जाके बैनर अपलोड कर देना। हमने अभी अभी एड्स बनाए थे तो हमारे बैनर यहाँ पर हैं रिसेंटली यूज में। तो देख रहे हो दोस्तों, ये अलग अलग साइजेस आप देख रहे हो ना। तो इसी तरीके से वहाँ पर इसमें जो मैंने आपको बताया है आप ऐसे डालिए और जीमेल के साइजेस आपके सामने आ जाएंगे। तो इन साइजेस के एड्स बनवा के रखिएगा। देखिए दोस्तों, ऐड अच्छे सुंदर ऐड आपका होना चाहिए ताकि वो ऐड आपके रन हो और आपको अच्छा रिस्पॉन्स आए। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसमें अब जनरली होता क्या है दोस्तों, मैं एक बार अपलोड पे जाता हूँ, आपको प्रोसीजर करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर गया एड्स में, ठीक है। एड्स में जाने के बाद मैं गया इधर एड्स एंड डिस्क्रिप्शंस में, गूगल एड्स में गया, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे देखिए बहुत सारे ऐड के साइजेस वगैरह आ गए, जैसे कि आप देख सकते हो। तो एक ये लैंडस्केप वाला साइज है, इसको मैं अपलोड करूँगा, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर कर देता हूँ यूज एज मार्केटिंग इमेज, क्योंकि ये एक इमेज है। कंटिन्यू करूँगा और इसको सेव करूँगा, ठीक है। तो ये देखो एक इमेज यहाँ पर हमारी आ गई, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये देखिए, अब यहाँ पर आपको स्क्वायर में लगाना है तो स्क्वायर इमेज भी आप यूज कर सकते हो। आपको वीडियो लगाना है तो रिसेंटली यूज्ड वीडियो में है, बाकी आप गूगल के अपने यूट्यूब चैनल में जाइए, वहाँ से यूआरएल कॉपी करके यहाँ पर डाल सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ, मेरी कोई वीडियो है, मैंने इस वीडियो को करा यूज़ कर लिया। ये देखो वीडियो भी मेरी यहाँ पर आ गई, ठीक है। ये देखो वीडियो प्रॉपर मेरा ऐड बन गया, देखिए आप प्रीव्यू कर सकते हो। तो दोस्तों कितने अच्छे से हमने ऐड बनाया है, एक एक चीज़ आपको दिखाई है, ठीक है। कैटलॉग इमेजेस के अंदर आप अलग अलग इमेजेस कर सकते हो, साइजेस वगैरह सब आप ऐसे सर्च करोगे सारे साइजेस आपके सामने आ जाएंगे दोस्तों, ठीक है, जिससे कि आपको पूरा आइडिया रहेगा आपको क्या करना है, कैसे करना है, ठीक है। और वो ऐड को बहुत अच्छा कंटेंट रिच अट्रैक्टिव ऐड बनाना है, उसमें इमेज का यूज़ करो, लोगो का यूज़ करो, ठीक है, और अच्छे कंटेंट का यूज़ करो। और ये देखो आप जैसे कि दो प्रीव्यू देख सकते हो, एक प्रीव्यू ये है, एक प्रीव्यू ये है, ठीक है। तो ऐसे ही आपका ऐड चलेगा। अब यहाँ पर हम आते हैं नीचे मोर ऑप्शंस में, यहाँ पर हम करेंगे कॉल टू एक्शन। अब कॉल टू एक्शन में है, ठीक है, अब यहाँ पर कॉल टू एक्शन में हम लिख देते हैं like get Q U O T E. तो कोई कोट हमसे लेना चाहता है या हम कहते हैं कि कॉन्टेक्ट अस, ठीक है, तो जो भी हम कॉल टू एक्शन में लिखेंगे वो यहाँ पर देखिए आ गया। अब कोई मेरा ऐड देखेगा और मेरे से कॉन्टैक्ट करना चाहेगा तो सीधा यहाँ क्लिक करेगा कॉन्टैक्ट अस पर, ठीक है। और यहाँ पर क्लिक करते वो कहाँ जाएगा, हमारे यूआरएल पे, इस वाली वेबसाइट पे। तो हमारी वेबसाइट पे आके हमारी डिटेल्स पढ़ेगा, हमारा पोर्टफोलियो सब चीज़ें देख सकता है, उसको पसंद आता है तो वो हमसे कॉल या मेल के थ्रू हमें बता सकता है कि उनको हमारी सर्विसेज चाहिए, तो हम उनको कॉल बैक करें, कॉन्टैक्ट करें, जैसे भी है, ठीक है। तो ऐसे करा। अब ये देखो मैं ये फ़ोन पे था, अब कंप्यूटर पे भी देखो प्रीव्यू इस तरीके से देखा दोस्तों, कितने बेहतरीन तरीके से वीडियो ऐड सब कुछ दिख रहा है दोस्तों। ऐसे ही आपको ऐड बनाना है अच्छे से अपना, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, और ये प्रॉपर मैंने आपको अच्छे से जीमेल ऐड बनाना प्रैक्टिकली सिखाया है ताकि आप इसको करके देख सको। ऐड टू ऐड ग्रुप कर दोगे इसको अगर आप यहाँ पर ऐड अ लोगो, ओके, हमें एक लोगो भी ऐड करना है। यहाँ पर हम गए तो दोस्तों यहाँ पर अभी हमारी लोगो की इमेज नहीं आ रही है, रिसेंटली यूज में देख लेते हैं। यहाँ पर भी ये लोगो हमारा फाइल नहीं है अभी लोगो की। तो अभी दोस्तों हम क्या करेंगे, लोगो की फाइल के लिए कोई एक हम ऐसे यूज़ कर लेते हैं, डमी के लिए हम देख लेते हैं दोस्तों, इसको यूज़ कर लेते हैं, लोगो में सेव कर लेते हैं, ठीक है। तो अभी मैंने एज अ लोगो यूज़ कर लिया है दोस्तों, बट वो डमी के लिए यूज़ करा है, ठीक है, क्योंकि वहाँ लोगो की फाइल नहीं दिखा रहा था। इसको ऐड टू ऐड ग्रुप करूँगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऐड बन गया है और यहाँ पर आपको एक ऐड नहीं बनाना है, मल्टीपल ऐड बनाने हैं, अलग अलग कंटेंट, अलग अलग इमेज और डिस्क्रिप्शन के संग, क्योंकि आप Digital Marketing सर्विसेज की अलग अलग हेडिंग, अलग अलग डिस्क्रिप्शंस, अलग अलग उनको ऑफर्स दिखाओ अपने ऐड में कि किसी को कोई पसंद आता है, किसी को कोई पसंद आता है, अकॉर्डिंग टू जो कस्टमर ढूंढ रहा है या उसकी जो इसमें वक्त जो उसकी रिक्वायरमेंट है। तो मल्टीपल कम से कम तीन ऐड तो बनाइएगा। तीन ऐड बनाने के बाद मैंने एक बनाना दिखाया है और लोगो वगैरह भी आपको करना है, लोगो की फाइल वगैरह भी होनी चाहिए आपके पास। तो यहाँ पर आपको मल्टीपल तीन ऐड बनाने हैं। वो तीन ऐड बनाने के बाद क्रिएट कैंपेन पे क्लिक करना आप, ठीक है, ताकि आपके एक ऐड के अंदर तीन एड्स अलग अलग होने चाहिए, तीन या चार। और जितनी मेहनत करोगे, जितने अच्छे से ऐड बनाओगे, उतना परफॉर्म करेगा, कम पैसों में भी अच्छे रिजल्ट ला के देगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा देखिए congratulation your campaign is ready. मेरे को बाकी की डिटेल्स जो भी देखनी है मैं यहाँ से देख सकता हूँ। कंटिन्यू टू कैंपेन पे अगर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मेरा कैंपेन बन गया है। ये देखिए मेरा एड ग्रुप है, एड ग्रुप में क्लिक करूँगा तो मैं अपने एड्स के अंदर आ जाऊँगा, ठीक है। ये देखिए अब मेरे यहाँ पर एड आज शो हो जाएगा। ये मैंने एड बनाया था, अंडर रिव्यू है। जैसे ही ये अप्रूव्ड हो जाएगा तो यहाँ पर अप्रूव्ड आ जाएगा और मेरे एड रन होना शुरू हो जाएगा, फिगर्स आनी शुरू हो जाएंगी। और बाकी की कुछ भी चीज़ें देखनी है साइड में आ रहा है, यहाँ से देख सकते हैं। सेटिंग्स सारी की सारी दोबारा से देखनी है तो यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप भी अपना जीमेल में डिस्प्ले एडवर्टीजमेंट में जीमेल ऐड बना सकते हो और जीमेल के प्लेटफॉर्म को अपने बिजनेस के लिए यूज़ कर सकते हो दोस्तों। Thank you दोस्तों।
तो दोस्तों आज हमने जीमेल पे एड्स बनाना सीखा है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से एक एक चीज़ समझ में आई होगी। दोस्तों अगर आपकी कोई स्पेसिफिक क्यूरीज हैं या आप कुछ अलग से जानना चाहते हो, सीखना चाहते हो, समझना चाहते हो, तो उसके बारे में आप हमें कमेंट सेक्शन में या फिर आप हमें मेल पे बताइए, ताकि फ्यूचर में हम कोशिश करेंगे कि उनके ऊपर भी हम वीडियोज़ लेकर आएँ और अगर इंटरेस्टिंग टॉपिक है तो हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द लेकर आएँ। दोस्तों अगर आपको हमारे चैनल का कंटेंट पसंद आ रहा है, हमारा चैनल पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ हमें बताइए, हमें भी मोटिवेशन मिलता है और मेहनत करने का मन करता है आप लोगों के लिए। तो दोस्तों मिलके हम लोगों को इंडिया को डिजिटली एम्पावर करना है, फिर से हमें अपने इंडिया को समृद्ध बनाना है, because ये कोरोना वायरस के समय पे हम सबको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है, हमारे देश को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। तो इन सब से निकलने का एक ही तरीका है, स्किल्ड बनो और अपने देश को आगे बढ़ाओ। तो दोस्तों इसी तरीके से हम लगातार आपके लिए Digital Marketing के वीडियोस लाएंगे प्रैक्टिकल लेवल पे, ताकि आप उनको सीख के अपने बिजनेस को या अपने करियर को आगे बढ़ा पाओ। तो दोस्तों चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर दबाइएगा। Thank you for watching Marketing Fundas.